नमस्कार दोस्तों, Weight Loss करने के बाद Loose Skin अक्सर हमारी इनसिक्योरिटी का कारण बनती है, क्योंकि इस लटकती हुई स्किन की वजह से कई बार हमें कपड़े भी सूट नहीं करते हैं और Weight Loss करने के बावजूद बॉडी फैट वाली दिखती है। सही बोल रहा हूं ना? तो अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान हैं तो खास तौर पर आपके लिए आज हम कुछ ऐसी एक्सरसाइज लेकर आए हैं जो आपकी Loose Skin कम करने में मदद करेंगी। लेकिन हाँ, उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि स्किन लूज कैसे होती है। तो इसके कई कारण हैं, जैसे कि अगर आप लंबे समय तक ओवरवेट या ओबेसिटी के शिकार हैं तो अचानक से आपने वो वजन कम किया तो आपकी स्किन लटकने लगती है। इसके अलावा एज, जेनेटिक्स, इन कारणों की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। इस लटकती हुई चमड़ी को कम करने के लिए कई तरीके मौजूद हैं, जैसे कि एक्सरसाइज करना या फिर काफी लोग मेडिकल हेल्प से जैसे कि सप्लीमेंट्स, सर्जरी या मसाज थेरेपी का भी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अपने घर में बैठकर भी आप अपनी स्किन को एक्सरसाइज की मदद से कम कर सकते हैं। और हाँ, ये एक लॉन्ग प्रोसेस है और ये स्किन टाइट और ठीक होने में थोड़ा समय ज्यादा लेती है, इसीलिए आपको इन Exercises को करते वक्त पेशेंस और कंसिस्टेंसी का ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहली एक्सरसाइज से, जो कि है साइड ब्रिज। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप सबसे पहले एक्सरसाइज मैट पर टेढ़े लेट जाइए। अब अपना सारा वजन अपने फोर आर्म पर दीजिए और दोनों पैरों को एक दूसरे के ऊपर रखकर अपने हाथों के वहां से अपनी बॉडी को ऊपर करने की कोशिश कीजिए, ठीक जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है वैसे ही। अब ये सेम प्रोसेस दूसरी ओर से भी कीजिए। शुरुआत में ये करना थोड़ा कठिन होता है, इसीलिए आप इसको 10 से 15 सेकंड ही होल्ड कीजिए, फिर धीरे-धीरे इसे करने का टाइम लिमिट आप बढ़ा सकते हैं। Exercise number 2, pelvic thrust exercise. इसे करने के लिए आप सबसे पहले सीधे लेट जाइए। अब आपको अपनी टांगों को 90 डिग्री तक ऊपर की ओर उठाना होगा। जब आपकी टांगें ऊपर हो जाएं, तब कूल्हों यानी कि शोल्डर्स को भी जमीन से ऊपर उठाइए, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। इस पोजीशन में आपकी सिर्फ कमर ही जमीन से जुड़ी हुई होनी चाहिए। इस पोजीशन को आप 5 से 10 सेकंड तक होल्ड कीजिए और फिर नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। इस एक्सरसाइज को करते वक्त आपके पेट के मसल्स पर स्ट्रेस आता है, जिसकी वजह से वहां की स्किन टाइट होने लगती है। शुरुआत में आप इस एक्सरसाइज को 5 बार कीजिए। तीसरी एक्सरसाइज है लाइंग लेग रेज। इसे करने के लिए आप सबसे पहले फर्श पर एक्सरसाइज मैट को बिछाकर लेट जाइए और हाथों को सीधा फर्श से चिपका कर रखें, जिसमें आपकी हथेली नीचे की तरफ जमीन से जुड़ी रहे।
अपने दोनों पैरों को सीधा फर्श पर रखें और सामान्य रूप से अपनी सांस लेते रहें। अब अपने दोनों पैरों को ऊपर की ओर सीधा उठाइए, जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। उसी तरह आपको अपने पैर तब तक उठाने हैं जब तक आपके पैरों और छाती के बीच कमर पर 90 डिग्री का कोण न बन जाए। फिर अपने दोनों पैरों को इस स्थिति में 5 से 10 सेकंड के लिए रोक कर रखिए। अब धीरे धीरे नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए। शुरुआत में आप दिन में लेग रेज एक्सरसाइज को 10 से 20 बार कर सकते हैं। एक्सरसाइज नंबर फोर, वो है एयर बाइक। इस कसरत को करने के लिए सबसे पहले एक्सरसाइज मैट पर सीधे लेट जाइए। अपने हाथों को सिर के पीछे रखिए और अब अपने रीढ़ की हड्डी को मोड़ते हुए और कोर मसल्स पर फोकस करते हुए अपने पैरों को 45 डिग्री तक मोड़ते हुए क्रंचेस करना शुरू कीजिए। अब अपने सिर को पकड़ते हुए अपनी एल्बो को अपोजिट घुटनों से टच करने की कोशिश कीजिए, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। अब सांस छोड़ते हुए इसी क्रम से दूसरी ओर भी कीजिए। शुरुआत में एयर बाइक एक्सरसाइज को 8 से 10 बार कर सकते हैं। बात करते हैं आखिरी एक्सरसाइज की, तो वो है legs up right arms crunch. इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले जमीन पर सीधे लेट जाएं। फिर धीरे-धीरे अपने दोनों पैरों को ऊपर उठाते हुए 90 डिग्री का एंगल में ले जाएं। फिर जब आपके पैर और कमर के बीच 90 डिग्री का एंगल हो, तब अपने हाथों से सिर को सहारा देकर क्रंचेस करना शुरू कीजिए, जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। इसके अलावा आप अपने हाथों को ऊपर की ओर सीधा रखकर भी क्रंच कर सकते हैं। शुरुआत में ये कसरत करना थोड़ा मुश्किल होगा, इसीलिए आप सिर्फ 10 बार कीजिए, फिर धीरे-धीरे इसको बढ़ाया जा सकता है। तो दोस्तों, इन Exercises की मदद से आप जल्द से जल्द अपनी Loose Skin को टाइट कर लेंगे और आपकी बॉडी दिखेगी स्लिम एंड attractive. तो जल्दी से इन एक्सरसाइज को फॉलो कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर करने के साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।